अब देखो यहाँ पे क्या क्वेश्चन बन रहे हैं, यहाँ पे क्या क्वेश्चन बन रहे हैं, क्वेश्चन की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछ लिया वही सेम कि इनमें से कौन सा Non-Communicable Disease है, Non-Communicable Disease है दोस्तों, <clears throat> इनमें से कौन सा Non-Communicable Disease है, और वही आपसे ए, बी, सी और डी पूछ लिया। अब एक बढ़िया क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ पे देखो, बढ़िया क्वेश्चन ये बनता है यहाँ पे <clears throat> कि निम्नलिखित में से या इनमें से Communicable and Communicable and Non-Communicable Disease का <clears throat> example है, एग्जाम्पल्स हैं। इस क्वेश्चन को देखो। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? <clears throat> आप सभी का Sudarshan Paramedical के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत। तो हम बात करेंगे आज की क्लास के अंदर ये Communicable और Non-Communicable Disease होते क्या हैं और कौन-कौन से डिजीज हैं जिसको हम Communicable और Non-Communicable के अंदर इंक्लूड करते हैं दोस्तों। अब देखो यहां से मैं एक एक चीज की बात करूंगा क्योंकि आपके सिलेबस में लिखा हुआ है मेजर्स एंड प्रिवेंटेशन। भाई इनको मेजर कैसे किया जाता है, यानी इनका डायग्नोस कैसे किया जाता है, और दूसरा आता है कि इनका प्रिवेंटेशन यानी कि इनको रोकने के क्या उपाय हो सकते हैं दोस्तों। <clears throat> तो मैं बात करूंगा इनके बारे में भी बात करेंगे। तो मेजर्स और प्रिवेंटेशन को पढ़ने से पहले हम बात करेंगे पर्टिकुलर की सर अगर वो डिजीज है दोस्तों, ठीक है ना, अगर वो डिजीज है दोस्तों तो उस डिजीज का इंट्रोडक्शन क्या होता है, उसके क्लिनिकल फीचर्स क्या होते हैं, उनके साइन और सिम्टम्स क्या होते हैं, उनके कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं, उनका डायग्नोसिस क्या होता है, और डायग्नोसिस के बाद हम उनका ट्रीटमेंट करेंगे और फिर हम बात करेंगे उनके प्रिवेंशन के बारे में दोस्तों। ये आपके सिलेबस के अंदर सारी चीजें दे रखी हैं और यहां से आपका कोई भी क्वेश्चन जो है दोस्तों मैं बात करूंगा कि बाहर नहीं जाने वाला है, क्योंकि ये सारे टॉपिक जो है ना इनको आप अगर पढ़ लेते हैं तो फिर कहीं ना कहीं ये सारे जो आपके एमसीक्यूज क्लियर हो जाएंगे। <clears throat> अब दूसरी चीज क्या आती है दोस्तों, अपन बात करते हैं, देखो एक थोड़ा छोटा सी चीज बात कर लेते हैं कि यहां पे देखो कि सर ये जो डिजीज है दोस्तों, ये जो डिजीज है दोस्तों, यहां पे अपन जो बात करेंगे इन डिजीज के बारे में, तो ये डिजीज आपके कंटिन्यू चलेंगे और यहां पे हम बात करेंगे दोनों को अलग-अलग पढ़ेंगे हम, यानी कि एक क्लास के अंदर हम बात करेंगे Communicable Disease, ठीक है ना, यानी कि आज की क्लास के अंदर हम बात करेंगे Communicable Disease. अब Communicable Disease जो है इतने सारे हैं कि मैं एक क्लास में इनको नहीं पढ़ा सकता, तो ये लगभग आपसे 3 या 4 क्लास में ये कंप्लीट होगा टॉपिक, ये इतना बड़ा है, ठीक है। दूसरा हम बात करेंगे Non-Communicable के बारे में। Non-Communicable, Non-Communicable Disease जो है दोस्तों, गैर संचारी डिजीज की हम बात करें जिसके बारे में, तो <clears throat> ये भी आपके लगभग 2 या 3 क्लासेज में होगा।
<clears throat> तो ये डिजीज वाले जो हैं <clears throat> topic जो दोनों हैं, ये आपके सात से आठ क्लासेज में निपटेगा, समझ गए आप। ये सात से आठ क्लास में कंप्लीट होगा दोस्तों। और सात से आठ क्लास में होने के बाद <clears throat> अगर मैं आपको पर डे दस एमसीक्यूज बताता हूं और अगर गारंटी के साथ कह रहा हूं मेरे साथ साथ उन एमसीक्यूज को आपने हाथ से बना लिए, तो डिजीज की अगर सात से आठ क्लास होती दोस्तों तो अस्सी एमसीक्यूज आपके बन जाएंगे। <clears throat> आगे बात करते हैं अपन, अब टॉपिक स्टार्ट करते हैं। Communicable डिजीज क्या होता है, Non-Communicable Disease क्या होता है और कौन कौन से डिजीज इनके अंदर इंक्लूड करते हैं उसकी अपन बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में। <coughs> तो देखो इंट्रोडक्शन क्या कहता है। इंट्रोडक्शन कहता है कि ऐसी डिजीज यानी कि ऐसी बीमारियां जो किसी इन्फेक्शियस एजेंट यानी कि जो किसी इन्फेक्शन फैलाने वाले एजेंट को हम क्या कहते हैं, इन्फेक्शियस एजेंट कहते हैं, संक्रमित <clears throat> agent कह सकते हैं उनको, समझ गए आप। इन्फेक्शियस एजेंट जो किसी इन्फेक्शियस एजेंट या <clears throat> उनसे निकलने वाला क्या टॉक्सिक प्रोडक्ट यानी कि जहरीले पदार्थ के द्वारा क्या होती है, ये उत्पन्न होती है तथा इससे क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल पेशेंट से <clears throat> तथा इससे क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल पेशेंट से एक नॉर्मल पर्सन में वो क्या हो जाती है दोस्तों, ट्रांसमिट हो जाती है। क्या हो जाती है, ट्रांसमिट हो जाती है दोस्तों। याद रखना कि एक आदमी से यानी कि अगर कोई रोगी है, <clears throat> समझ गया आप, हम बात करें कि अगर कोई पेशेंट है दोस्तों, पेशेंट है, उस पेशेंट से वो नॉर्मल पर्सन के अंदर जा रही है, किसमें जा रही है, नॉर्मल पर्सन के अंदर वो जा रही है, तो उस बीमारी को हम क्या कहते हैं, Communicable डिजीज कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं, Communicable डिजीज कहते हैं, ये याद रखना। वापस से देखो, एक ऐसी बीमारी जिसके अंदर हम बात करें कि किसी इन्फेक्शियस एजेंट या फिर टॉक्सिक प्रोडक्ट के द्वारा एक तो ये उत्पन्न होती है, दूसरा अगर इससे कोई इन्फेक्टेड पेशेंट है उस पेशेंट से किसी नॉर्मल पर्सन में जा रही है वो, ठीक है ना, बीमारी, तो उसे हम क्या कहेंगे दोस्तों, Communicable डिजीज कहेंगे। क्या कहेंगे, Communicable डिजीज दोस्तों यहां पे हम कहेंगे। अब आता है कि अगर एक इन्फेक्टेड पर्सन से या इन्फेक्टेड पेशेंट से नॉर्मल पेशेंट में जा रही है तो उसके पीछे का कारण क्या क्या है, समझ गया आप। तो ऐसे टॉपिक पढ़ा जाता है, समझ गया आप। तो उन सभी कारणों यानी उनके कोजेज के बारे में अपन बात भी करेंगे, <clears throat> लेकिन यहाँ पे पहले बात कर लेते हैं कि इस डिजीज के जो ट्रांसमिशन यानी फैलने के जितने भी आ, अपन बात करें मेथड्स हैं वो क्या है, वो डायरेक्टली भी हो सकते हैं और इनडायरेक्टली भी हो सकते हैं, यानी कि ये प्रत्यक्ष रूप से भी हो सकते हैं और अप्रत्यक्ष रूप से भी देखने को मिल सकते हैं। तो इसके जो मेथड्स हैं ना दोस्तों, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, <clears throat> वो भी कौन कौन से होते हैं उनकी भी अपन बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखो हम बात करते हैं कि इस डिजीज के अंदर कौन कौन से कौन कौन से एग्जाम्पल या बीमारियों को इंक्लूड किया जाता है दोस्तों। तो यहां पे अपन बात करते हैं, सबसे पहले ही देखो <clears throat> डिप्थीरिया आ जाता है यहाँ पे, क्या आ जाता है दोस्तों, डिप्थीरिया आ जाता है, क्या आ जाता है, डिप्थीरिया। तो Communicable डिजीज के अंदर दोस्तों, Communicable डिजीज के अंदर अपन डिप्थीरिया की बात करेंगे, फिर अपन बात करेंगे पोलियो के बारे में। किसके बारे में, पोलियो के बारे में। इसका एग्जाम्पल हो जाता है आपके ट्यूबरकुलोसिस। अच्छे से देखना क्वेश्चन क्या आएगा, ठीक है ना। खसरे की बात करेंगे, मिसलेस की बात करेंगे, हिपेटाइटिस की बात करेंगे। <clears throat> इसके बाद हम परट्यू पर्ट्यूसिस जिसको हम वूपिंग कफ भी कहते हैं, यानी कुकर खांसी की बात करेंगे, टिटनेस की बात करेंगे, यहाँ पे एड्स आ गया, और लेप्रोसी यानी कि जिसे हम क्या कहते हैं, कुष्ठ रोग कहते हैं। लेप्रोसी का मतलब कुष्ठ रोग, ठीक है ना, कुष्ठ रोग। हिंदी मीडियम वाले मुझे रोज परेशान करते हो तुम कि सर हिंदी में नहीं पढ़ाते, इतना तो हिंदी पढ़ाता हूँ भाई, और क्या हिंदी पढ़ाए। चलो <clears throat> तो देखो यहां से क्वेश्चन क्या बन सकता है, आप क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि Communicable डिजीज <clears throat> के अंदर निम्नलिखित में से, ठीक है ना, निम्नलिखित डिजीज को इंक्लूड किया जाता है। एक तो क्वेश्चन यही बन गया आपके कि Communicable डिजीज के अंदर किस किस को इंक्लूड किया जाता है, और चार ऑप्शन में इनमें से आपको दे दे, तीन ऑप्शन दे दे और एक नहीं दे उसकी जगह दे दे ऑल ऑफ एबव, तो एक क्वेश्चन ये बन गया। दूसरा आता है कि इनमें से Communicable डिजीज कौन सा नहीं है, समझ गए आप, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ <clears throat> इंट्रोडक्शन से आपके ये क्वेश्चन बनता है दोस्तों, ठीक है। फिर हम बात करें कि इंट्रोडक्शन से और क्या क्वेश्चन बन सकता है, इंट्रोडक्शन से और क्या क्वेश्चन बन सकता है। तो देखो <clears throat> सबसे पहली बात करें अपन, हमने कहा कि क्वेश्चन क्या बन सकता है, एक बन सकता है आपके कि इनमें से Communicable डिजीज <clears throat> कौन सा है, Communicable डिजीज कौन सा है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये बन जाएगा और इसमें आपको फिर क्या दे देगा, <clears throat> चार ऑप्शन दे सकता है, ठीक है। तो मैं आपके सिर्फ टाइप ऑफ क्वेश्चन बता रहा हूं आपको। सेकंड आपसे पूछ सकता है ये, <clears throat> सेकंड आपसे पूछ सकता है कि Communicable Communicable डिजीज डिजीज के बारे में डिजीज के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए, बी, सी और डी, तो ये आपसे इस प्रकार से लैंग्वेज देके पूछा जा सकता है, समझ गए। अब लैंग्वेज में वो क्या क्या दे सकता है, तो देखो <clears throat> लैंग्वेज में एक आपसे दे सकता है इसकी क्या परिभाषा दे सकता है, क्या दे सकता है, परिभाषा दे सकता है, यानी डेफिनेशन दे सकता है। दूसरा आपके ये ट्रांसमिशन के बारे में दे सकता है, क्या दे सकता है, ट्रांसमिशन के बारे में दे सकता है। तीसरा आपसे इसके एग्जाम्पल के बारे में पूछा जा सकता है, एग्जाम्पल्स के बारे में। और लास्ट आपको जो है <clears throat> यहाँ पे एक कोई आपको क्या दे दिया दोस्तों, ऑल ऑफ एबव दे दिया ऑप्शन, क्या दे दिया, ऑल ऑफ एबव ऑप्शन दे दिया। तो मैंने अभी तक जो आपको <clears throat> अभी तक जो आपको मैंने <clears throat> तीन लाइन पढ़ाई है, एक, दो और तीन, इन तीन लाइन में से मैंने आपको दो क्वेश्चन बताए आपको, ठीक है ना। और दो क्वेश्चन में भी ये क्वेश्चन जो है आपके <clears throat> ये क्वेश्चन जो है ना ये अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग जब होती है ना, नेगेटिव मार्किंग जब होती है दोस्तों तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आपके गलत होने के चांस ज्यादा रहते हैं, समझ गए। तो इसलिए आपके जो है कंसेप्ट जो है क्लियर होना चाहिए पूरा पूरा थ्योरी का। बाकी ये वाला सिंपल है, पूछा जा सकता है, हालांकि सिंपल क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, लेकिन 10 से 12 क्वेश्चन आपको थोड़े डीपली भी मिलेंगे, तो ऐसे क्वेश्चन वो आपको ऐड कर सकते हैं। <clears throat> आगे बात करते हैं हम। <clears throat> तो देखो नेक्स्ट अपन बात करते हैं Non-Communicable. वह डिजीज जो अफेक्टेड पर्सन से, जो अफेक्टेड पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं होते हैं, अंतर भी बता दिया और डेफिनेशन भी बता दी, अंतर भी बता दिया यहाँ पे और डेफिनेशन भी बता दी, तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसे हम कहते हैं सर Non-Communicable Disease. क्या कहते हैं, Non-Communicable Disease कहते हैं। तो Non-Communicable Disease की डेफिनेशन क्या हो गई, एक तो एक तो हम बात करेंगे डेफिनेशन क्या हो गई, तो डेफिनेशन यही हो गई कि एक आदमी से दूसरे आदमी में ट्रांसमिट नहीं होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, Non-Communicable Disease कहते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है देखो, <clears throat> तो ये डिजीज उसी पर्सन तक सीमित रहता है, यह डिजीज उसी आदमी तक सीमित रहता है तथा <clears throat> कफिंग, स्नीजिंग अथवा किसी आउटर पर्सन के साथ ईटिंग टुगेदर यानी खाना खाने, क्लोथ यानी वस्त्र यूज करने आदि शेयर करने से या सेक्सुअल कांटेक्ट बनाने के द्वारा ये ट्रांसमिट नहीं होता है, ये ट्रांसमिट नहीं होता है। जबकि इन अगर अगर अपन बात करें कि Communicable के अंदर अगर ये सारी चीजें हो तो Communicable Disease हो सकता है, ठीक है ना। सेक्सुअल कांटेक्ट के द्वारा, ईटिंग टुगेदर के द्वारा, कफिंग, स्नीजिंग, छींकने, खांसने, इन सब के द्वारा जो है ये डिजीज हो सकता है। अब अपन बात करते हैं यहाँ पे कि Non-Communicable के अंदर किस किस को हम इंक्लूड करते हैं दोस्तों। तो Non-Communicable के अंदर आता आपका एक आ जाता दोस्तों कैंसर, क्या आ जाता है कैंसर, क्वेश्चन बनेगा देखो यहाँ से। दूसरा आ गया आपका हाइपरटेंशन, क्या आ गया हाइपरटेंशन। तीसरा आ गया आपका हार्ट अटैक। फिर हम बात करें डायबिटीज मेलाइटिस के बारे में, और एक आता आपका गैस्ट्रिक अल्सर, यानी कि आपके एब्डोमेन के अंदर क्या हो गया, अल्सरेटिव कंडीशन हो गई। ये सारे के सारे एग्जाम्पल किसके हैं, Non-Communicable Disease के, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब यहां पे आपको A option, B option, C option, D option दे दिया, ठीक है। अब यहां पे देखो ऑप्शन मैं बना रहा हूं, ऑप्शन ए में आपका C D, C D and N C D, ठीक है, C D and C D, N C D and N C D, ठीक है। और एक आ गया आपका नन ऑफ them, इनमें से कोई नहीं। तो ये देखो क्या ऐसे क्या पूछा है इसने, तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दे सकता है communicable disease, non communicable disease, communicable communicable, non communicable, non communicable, none of them, यानी इनमें से कोई नहीं। तो पूछा क्या है, Communicable और Non-Communicable दोनों को, तो ये Communicable भी आ गया Non-Communicable भी आ गया, तो दोनों को पूछा है, ठीक है। ये तो मैंने सीडी एनसीडी लिया वर्ड, यहाँ पे आपको एग्जाम्पल लेना यूज, ठीक है। टाइप ऑफ क्वेश्चन बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। आगे बात करते हैं, <clears throat> आगे बात करते हैं, आ जाओ। Communicable डिजीज जो है आज भी हमारे देश में एक क्या है, महत्वपूर्ण हेल्थ प्रॉब्लम है। क्या है, महत्वपूर्ण हेल्थ प्रॉब्लम। और ये डिजीज जो है स्पेशली बेबीज यानी कि जो शिशु होते हैं छोटे उसमें, और चिल्ड्रंस यानी बच्चों में हाई मॉर्बिडिटी रेट, ठीक है ना, हाई मॉर्बिडिटी रेट और हाई मोर्टेलिटी रेट, ठीक है ना, मृत्यु दर, और दोनों की बात कर रहे हैं, मातृत्व मृत्यु दर, एक मेजर रीजन है इन दोनों। क्या है ये दोनों, क्या है, Communicable का क्या है, एक मेजर रीजन है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं अब ये क्वेश्चन आगे, और <clears throat> कुछ प्रमुख जो है इन्फेक्शियस बैक्टीरियल डिजीज, इनके जो कॉजेज हैं वो incubation period, clinical sign, symptoms, measures and prevention और कंट्रोल, ये सारे के सारे जो पॉइंट है ना दोस्तों, ये आपके सिलेबस में दे रखे हैं, ये सारे पॉइंट दे रखे हैं, ठीक है। तो इन सभी को अपन पढ़ने वाले हैं, इन सभी को अपन जो है पढ़ने वाले हैं। और सबसे पहले जो मैं स्टार्ट कर रहा हूं डिप्थीरिया। क्या स्टार्ट कर रहा हूं, डिप्थीरिया। तो ये जो डिप्थीरिया है ना, ये बैक्टीरियल Communicable डिजीज है दोस्तों। क्या है, बैक्टीरियल Communicable डिजीज है। अब बैक्टीरियल Communicable डिजीज से हम स्टार्ट कर रहे हैं, उसके बाद हम कुछ वायरल जो है उनके बारे में पढ़ेंगे, और फिर अपन कुछ पढ़ लेंगे कि जो एसटीडी जिसको हम सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज है, और वो sexual transmitted disease communicable disease के अंदर आते हैं, वहां से क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो उसके बारे में भी अपन बात कर लेंगे, ठीक है। तो अभी अपन बात कर रहे हैं सबसे पहले ही डिप्थीरिया के बारे में दोस्तों। किसके बारे में बात करेंगे, डिप्थीरिया। तो पहला जो है आपका Communicable डिजीज जो है डिप्थीरिया, जो मैंने आपको एग्जाम्पल के अंदर ऐड करवाया था <coughs> उसकी अपन बात करेंगे, ठीक है। आ जाओ बोर्ड पे। डिप्थीरिया जो है एक एक्यूट इन्फेक्शियस डिजीज है दोस्तों। एक्यूट जो है यानी कि तीव्र, वो तेज गति से फैलने वाला, इन्फेक्शियस यानी संक्रमित बीमारी है। क्या है, एक प्रकार की इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि <clears throat> किसकी वजह से फैलता है, तो बैक्टीरियल डिजीज है, तो बैक्टीरिया के द्वारा फैलेगा। उस बैक्टीरिया का नाम क्या है, तो बैक्टीरिया का नाम है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई। कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई नामक बैक्टीरिया से डिप्थीरिया रोग फैलता है दोस्तों। इसको याद रख लेना, इसको याद रख लेना, इस बैक्टीरिया का नाम याद रख लेना, इस बैक्टीरिया का नाम याद रख लेना। हाँ, यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, और क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा दोस्तों अभी बता देता हूं आपको। क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन जो है आपका इस तरह का पूछा जाएगा कि आपको क्या पूछा जाएगा कि मिलान कीजिए, क्या कीजिए, मिलान कीजिए दोस्तों। तो मिलान करना पड़ेगा, <clears throat> मिलान किसका करना पड़ेगा, एक तरफ दी जाएगी आपको डिजीज, <clears throat> क्या दी जाएगी, डिजीज, और इस तरफ दिया जाएगा आपको बैक्टीरिया, क्या दिया जाएगा, बैक्टीरिया, और इधर फिर आपको नाम दे दिया डिप्टीरिया वगैरह वगैरह वगैरह, और इनके बैक्टीरिया बैक्टीरिया बैक्टीरिया, और ये क्रॉस मैच का क्वेश्चन। क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं दोस्तों, क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं, अच्छे क्वेश्चन जो है ना दोस्तों ऐसे ही बनते हैं, इसका याद रख लेना आप, इसको क्या करोगे, याद रख लेना आप। <clears throat> आगे बात करते हैं, देखो यह बीमारी जो है मुख्य रूप से प्रभावित किसको करती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्या करती है दोस्तों, प्रभावित करती है। क्या करती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्या करती है, प्रभावित करती है। अब देखो यहां से एक चीज और बताता हूं आपको, यहां से एक चीज और बताता हूं, ये डिप्टीरिया है आपके, ठीक है ना, ये क्या आ गया, डिप्टीरिया आ गया। <clears throat> और यहां पे देखो दो लाइन के अंदर जो दो एमसीक्यूज थे उसकी अपन बात कर लेते हैं, ठीक है ना। ये जो डिप्थीरिया है दोस्तों, डिप्थीरिया, इसकी अपन बात कर रहे हैं, ठीक है। इसमें सबसे पहला पॉइंट आपको क्या याद रखना है यहां पे, इसका बैक्टीरिया का नाम, इसके बैक्टीरिया <clears throat> name, यानी बैक्टीरिया का नाम याद रखना है। सेकंड हमने कहा <clears throat> कि ये प्रभावित किसको करता है, तो यहां पे हमें याद रखना पड़ेगा effective, effective organs, effective organs या सिस्टम, ठीक है। अगर पूरे सिस्टम को कर रहा है तो पूरा सिस्टम याद रखोगे, ठीक है। <clears throat> आगे बात करते हैं, जैसे जैसे पॉइंट आएगा मैं आपके ऐड करवाता रहूंगा, जैसे जैसे पॉइंट आएगा ऐड करवाता रहूंगा, ताकि पता चले कि एक डिजीज के अंदर क्या क्या हम पढ़ रहे हैं। प्रभावित करती है और इसका जो है सबसे महत्वपूर्ण सिम्टम्स, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट सिम्टम्स क्या है, सोर थ्रोट, यानी गले के अंदर खराश। तो यहां पे एक पॉइंट और ऐड कर लो, इंपॉर्टेंट सिम्टम्स आपको याद रखना है, इसका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सिम्टम्स जो है वो आपको क्या करना है दोस्तों, याद रखना है, इंपॉर्टेंट सिम्टम्स आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात करते हैं सर, आ जाओ बोर्ड पे। यह बीमारी किसको हो सकती है, तो मुख्य रूप से टू टू फाइव ईयर्स तक के चिल्ड्रंस को हो सकती है। किसको हो सकती है ये बीमारी जो है आपके किसके अंदर प्रेजेंट हो सकती है, तो सर ये प्रेजेंट हो सकती है, यह प्रेजेंट हो सकती है दोस्तों, यह प्रेजेंट हो सकती है two to five years, two to five years children के अंदर रे किसको हो सकती है, two to five years childrens के अंदर ये हो सकती है। तो दोस्तों ये जो पॉइंट लिखवा रहा हूं ना, ये पॉइंट ही इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आएगा आपके, सीधा क्वेश्चन आएगा यहां से आपके, बता देता हूं अभी भी मैं, ये जो पॉइंट आपके इस वाले पेज पे लिखवा रहा हूं ना, ये आप नोट्स में बना लेना, यहां से क्वेश्चन बनेंगे आपके, अभी बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। आगे चलते हैं। <clears throat> इसके कोजेज की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं दोस्तों? इसके कोजेज की बात करते हैं। तो यहां पे पहले ही पॉइंट ऐड कर लेते हैं, बिल्कुल ऐड कर लेते हैं, ऐड कर लो भाई। यहां पे एक मिनट, यहां पे अपन बात करेंगे इसके कोजेज के बारे में। किसके बारे में? इसके कोजेज आपको याद रखना है। अब अपन कोजेज की भी बात कर लेते हैं, ठीक है, आ जाओ बोर्ड पे। कोजेज जो है इसका कारण यही, वो कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरियाई जो बैक्टीरिया है इसका कारण यही है, जो कि एक क्या है, जो किस तरह का बैक्टीरिया है, तो देखो यहां पे दिया है किस तरह का बैक्टीरिया है, facultative anaerobic gram positive non motile bacteria है। कैसे है? फैकल्टेटिव है, एनाएरोबिक है, ग्राम पॉजिटिव है, और ग्राम पॉजिटिव के साथ ये क्या है, नॉन मोटाइल है दोस्तों। क्या है? नॉन मोटाइल है ये दोस्तों, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे अपन बात करते हैं मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन। किसकी बात करेंगे? मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन की बात करेंगे। तो पहले अपन इसमें ऐड कर लेते हैं सिक्स पॉइंट आपको याद रखना है, मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन। सर क्या याद रखना है? मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है, मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन आपको याद रखना है। देखो डिप्थीरिया मुख्य रूप से आपके ड्रॉपलेट इंफेक्शन के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा? ड्रॉपलेट यानी कि बोलने से जो आगे का पर्सन उसके टच में है तो माउथ से जो ओरली जो ड्रॉपलेट्स निकल रहे हैं उसके द्वारा ये क्या कर सकता है, आपके फैल सकता है। डिप्थीरिया से सिम्टोमेटिक और असिम्टोमेटिक रोगी के खांसने, देखो ये पॉइंट आ गए सारे के सारे आपके, क्या क्या कि अगर वो आपके खांसने, ठीक है ना, खांसने, छींकने और थूकने या यहां तक कि तेज बोलने पर लार यानी कि सलाइवा के साथ निकलने वाले रोगाणुओं का रोगाणुओं का किसी अन्य व्यक्ति द्वारा इंस्पायरेशन कर लिया, ठीक है ना। मान लीजिए एक इन्फेक्टेड पर्सन है, वो तेजी से बोल रहा है, छींक रहा है, खांस रहा है, और वहां से जो ड्रॉपलेट निकल रहे हैं, ड्रॉपलेट्स जो निकल रहे हैं उसके माउथ से, और जो पास में बैठा व्यक्ति है वो अगर इंस्पायरेशन कर रहा है दोस्तों, क्या कर रहा है, मैंने अंदर की तरफ क्या किया है, रेस्पिरेशन किया है, तो उस दौरान वो सब के सब जो क्या चले जाएंगे, मेरे ट्रेकिया के अंदर चले जाएंगे या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर चले जाएंगे, तो उस दौरान वो व्यक्ति क्या हो सकता है, इन्फेक्टेड हो सकता है। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, उस व्यक्ति में स्किन लेजन यानी कि घाव और इन्फेक्टेड डिवाइस आदि के द्वारा भी ये क्या हो सकता है, फैल सकता है। तो mode of transmission of diphtheria, diphtheria के फैलने के तरीके कौन कौन से हैं, दो तरीके और दोनों ही आपको याद रखना है दोस्तों। आगे बात करते हैं, in case of diphtheria the infected materials can be, तो इन्फेक्टेड मटेरियल्स कौन कौन से हो सकते हैं in case of diphtheria, diphtheria के केस में। तो इन्फेक्टेड मटेरियल्स का इसके अंदर पॉइंट ऐड कर दो, इन्फेक्टेड मटेरियल्स सेवन नंबर पे याद रखना, इन्फेक्टेड मटेरियल्स।
ठीक है, चलो बात कर लेते हैं, आ जाओ बोर्ड पे। तो पेशेंट यानी कि रोगी या कैरियर यानी इसका जो वाहक होता है उसके नोज यानी कि नाक या उसके फेरिंग्स से निकलने वाले सिक्रेशन क्या कहलाएंगे, इसके मटेरियल्स कहलाएंगे इन्फेक्टेड मटेरियल, जो सिक्रेशन उसके माउथ से या नोज से निकल रहा है। स्किन वाउंड्स यानी जो स्किन का घाव हो रखा वहां से अगर कोई पस निकल रहा है, कोई सिक्रेशन निकल रहा है, तो वो भी इसके अंदर इंक्लूड हो सकता है। इन्फेक्टेड डिवाइस अगर यूज कर लिया है तो भी ये फैल सकता है। और पैथोजेनिक बैक्टीरिया मुख्य रूप से रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के द्वारा बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है और शरीर पर बने वाउंड्स यानी घाव, अल्सर आदि के द्वारा भी यह शरीर में क्या कर सकता है, एंटर कर सकता है। दोस्तों अगर पेशेंट के बॉडी पे कोई घाव हो गया या उसको अल्सर हो गया और अल्सर जब बिगड़ जाता है तो वो एक पस का फॉर्म बन जाता है। क्या बन जाता है, पस। और वो पस वाले स्थान पर क्या हो सकता है, बैक्टीरिया जो है ओरिजिनेट हो सकते हैं और इस प्रकार से वो क्या कर सकता है, उसको इन्फेक्टेड कर सकता है दोस्तों। तो ये भी आपको याद रखना है। अब आता देखो एक और काम की चीज, काम की चीज क्या आती है उसकी बात करते हैं। काम की चीज आई है कि आपको क्या याद रखना पड़ेगा, इसका इंक्यूबेशन पीरियड। इसका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है, two to four days. Very very important लगा लेना। इंक्यूबेशन पीरियड जो है इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो है वो याद रख लेना। Incubation period of, incubation period of diphtheria, incubation period of bacteria sorry diphtheria, तो वो हो जाएगा आपसे two to four days. Two to four days जो है आपको याद रखना है। अब अपन बात करते हैं क्लिनिकल फीचर्स के बारे में। क्लिनिकल फीचर्स आ जाएंगे आपके क्या कि क्लिनिकल फीचर्स आ जाते हैं कि सर डिप्थीरिया मुख्य रूप से अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करता है और its type and the symptoms found in the in them are as follow, यानी कि कौन कौन से सिम्टम्स आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे याद रखेंगे सर इसके क्या नेक्स्ट नाइन नंबर पे पॉइंट आ गया सर हमारा सिम्टम्स। क्या आ गया, सिम्टम्स आ गए, सिम्टम्स आ गए सर। क्या आ गए, सिम्टम्स। हर एक चीज को याद रख लेना दोस्तों, यहां से आपके खूब सारे क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। क्या बनते हैं, खूब सारे क्वेश्चन यहां से बनते हैं। तो फर्स्ट अपन बात करते हैं कि इट्स टाइप यानी इसके प्रकार और सिम्टम्स जो है जो इसमें प्रेजेंट होते हैं, देम ए आर एज फॉलोज, यानी जो निम्नलिखित हैं, तो वो है आपके फेरेंगो टॉन्सिलर डिप्थीरिया। एक टाइप दिया है हमें क्या, pharyngo pharyngo tonsillar diphtheria, pharyngeal tonsillar diphtheria जो दिया हमें, ठीक है।
यह विशेषली किसमें होगा? चिल्ड्रन के अंदर होगा। किसमें होगा दोस्तों? यह आपके स्पेशली सर किसमें होगा? चाइल्ड में होगा दोस्तों, या चिल्ड्रंस में होगा रे, किसमें होगा? चिल्ड्रंस में। और यह जो है इसके सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम्स क्या क्या हो सकता है? डिस्फेगिया हो सकता है, उसको क्या हो सकता है? डिस्फेगिया हो सकता है, लो ग्रेड फीवर हो सकता है, बुखार हो सकता है, सोर थ्रोट हो सकता है, गले में कोई खराश हो गई, ट्रेकिकार्डिया यानी रैपिड हार्ट बीट हो सकती है। क्या हो सकती है? रैपिड हार्ट बीट हो सकती है, ग्रेस येलो स्किन हो सकती है उसकी, और उसके नेक के पास में लिम्फ ग्लैंड्स का आकार, यानी कि हम बात करें सर नेक के पास में अगर हम बात करें लिम्फ ग्लैंड्स जो हैं, लिम्फ ग्लैंड्स जो है उसका साइज जो है क्या हो सकता है? इंक्रीज हो सकता है। तो वहां पे हमें एडेमा या ओडेमा की कंडीशन देखने को मिल सकती है सर। क्या मिल सकती है? ओडेमा कंडीशन देखने को मिल सकती है दोस्तों। सेकंड बात करते हैं रे, सेकंड बात करते हैं, पहले हमने फेरिंग्स के बारे में बात की, फेरिंग्स और टॉन्सिल के बारे में बात की। अब अपन बात करते हैं लेरिंग्स से रिलेटेड क्या क्या पार्ट आ जाता है इसके अंदर। तो लेरिंगो ट्रक, लेरिंगो ट्रैक हिल उसकी बात करें तो यह फेरिंगो, फेरिंगो टॉन्सिलर डिप्थीरिया की तुलना में क्या होता है? कम सामान्य यानी लेस नॉर्मल होता है, परंतु इससे अधिक खतरनाक होता है। और इसके सिम्टम्स की बात करें तो इसके सिम्टम्स में फीवर आ जाता है, रेस्टलेस बॉडी हो जाती है, पूरी पूरी थकान रहित हो सकती है, होवर्सनेस ऑफ वॉइस, वॉइस जो है वो भारी हो जाती है, होवर्सनेस हो जाती है। और यहां पर हम बात करेंगे <clears throat> क्रूफी कफ, कफ जो है आपका बिल्कुल क्रूफी हो सकता है, डिस्फोनिया कंडीशन हो सकती है, एसओबी वगैरह हो सकती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग हो सकती है, नेक में एडिमा हो सकता है, लिम्फेडेनोपैथी यानी कि लिम्फ नोड्यूल्स के अंदर स्वेलिंग हो सकती है आपके, पैथोलॉजिकल कंडीशन हो सकती है। तीसरी अब बात करेंगे नेजल डिप्थीरिया के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? नेजल डिप्थीरिया के बारे में बात करते हैं दोस्तों। नेजल डिप्थीरिया क्या कहता है? देखो, यह डिप्थीरिया का सबसे लो टाइप होता है, हल्का टाइप होता है, जो बहुत कम देखने को मिलता है। और ये नेजल है तो नाम से पता चल रहा है नेजल सेप्टम पे होगा। कहां पे होगा दोस्तों? नेजल सेप्टम पे होगा सर। कहां पे होगा? ये नेजल सेप्टम है दोस्तों। ये क्या है? नेजल सेप्टम जो है, ये ये वाला पार्ट है दोस्तों, ये नोज जो है ये वाला पार्ट यानी नेजल सेप्टम। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकते हैं इस दौरान। तो if timely diagnosis and proper treatment is not done, अगर आप सही टाइम पर कोई डायग्नोस नहीं करते हैं और कोई भी प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं ले सकते हैं, then the following complication may arise. इसमें क्या क्या है? खूब सारे कॉम्प्लिकेशन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इसके कॉम्प्लिकेशन को ऐड करो रे, इसके 10 नंबर पे क्या ऐड करो? इसके कॉम्प्लिकेशन।
कॉम्प्लिकेशंस ये याद रख लेना भाई, कॉम्प्लिकेशन। आगे बात करते हैं कौन कौन से कॉम्प्लिकेशन सर हो सकते हैं। तो लेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन दिखाई दे सकता है, लेरिंग्स के अंदर कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। मायोकार्डिटाइटिस, मायोकार्डिटिस यानी कि मायोकार्डियम के अंदर आपके इंफेक्शन हो सकता है। मायोकार्डियम हार्ट की मिड लेयर होती है, क्या होती है, ब्रोंको न्यूमोनिया, चेस्ट के अंदर न्यूमोनिया हो सकता है, ब्रोंकस के अंदर। पेरिफेरल न्यूरोपैथी, न्यूरोलॉजिकल कंडीशन हो सकती है, नेफ्राइटिस भी हो सकता है, यानी नेफ्रॉन के अंदर इंफेक्शन देखने को मिल सकता है। अब आता आपके कि इसके लिए कौन सा डायग्नोस करवाया जाता है, तो डायग्नोस की बात कर लेते हैं दोस्तों। डायग्नोस की बात कर लेते हैं अपन कि 11 नंबर पे आपको पता होना चाहिए इसके लिए क्या करवाया जाता है, कौन सा डायग्नोसिस करवाया जाता है, तो आपको याद रखना पड़ेगा इसके लिए सिक टेस्ट जो करवाते हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है डिप्थीरिया के लिए कौन सा टेस्ट करवाया जाता है, तो डिप्थीरिया के लिए आपके सिक टेस्ट करवाया जाता है। क्या करवाया जाता है, सिक टेस्ट जो है वो करवाया जाता है। सिक टेस्ट जो है डिप्थीरिया को डिटर्मिनेशन करने के लिए, डिप्थीरिया को डिटर्मिनेशन करने के लिए किया जाता है और यह एक इंट्राडर्मल टेस्ट होता है। आपसे पूछ ले तो बताना है सिक टेस्ट जो है इंट्राडर्मल टेस्ट होता है। इंट्राडर्मल होने के कारण क्या है, तो देखो इस जिसमें सिक टेस्ट टॉक्सिन की 0.1 ml मात्रा का उपयोग किया जाता है और ये टॉक्सिन जो है व्यक्ति की लोअर आर्म लोअर आर्म में इंजेक्ट कर दिया जाता है, इंजेक्शन के रूप में इसको इंजेक्ट कर दिया जाता है और टॉक्सिन की टेम्परेचर द्वारा इसको इंजेक्ट की गई 0.1 ml मात्रा को भी ऑपोजिट आर्म में इंजेक्ट की जाती है। और इंजेक्शन अब लगाने के बाद क्या करते हैं, लगाने के बाद इंजेक्शन वाले स्थान पर इसका आइडेंटिफिकेशन करना है तो क्या कर दिया जाता है, उस पर राउंड शेप गोला कर दिया जाता है। और टेस्ट के रिजल्ट का अध्ययन इंजेक्शन लगाने के चौथे दिन किया जाता है। क्या किया जाता है, चौथे दिन इसका। अब देखो चौथे दिन जब करेंगे तो यदि इंजेक्शन वाले स्थान पर कोई रेडनेस या स्वेलिंग दिखाई देती है, इसका मतलब वो व्यक्ति जो है वो क्या है, वो डिप्थीरिया के प्रति क्या है दोस्तों, सस्पिशियस है कह सकते हैं, या फिर वो इन्फेक्टेड है दोस्तों। क्या है, इन्फेक्टेड है दोस्तों। तो ये जो स्वेलिंग और रेडनेस जो है वो क्या करती है, डिप्थीरिया के प्रेजेंट होने का क्या करती है, इंडिकेशन देती है, इंडिकेट करती है। इसके अपोजिट यदि इंजेक्शन वाले स्थान पर किसी भी प्रकार का स्वेलिंग या रेडनेस या अन्य कोई भी प्रतिक्रिया दिखाई नहीं देती है तो इसका मतलब वो आदमी क्या है भाई, वो आदमी एकदम मस्त है। क्या है, मस्त है अपनी मस्ती में, ठीक है ना, कोई भी इन्फेक्शन उसको नहीं है दोस्तों, ठीक है, ये याद रखना। अब अपन बात करते हैं इसके मैनेजमेंट के बारे में, डिप्थीरिया के मैनेजमेंट या फिर आप कह सकते हो इसको ट्रीटमेंट के बारे में। तो बिल्कुल पॉइंट ऐड करेंगे, पहले बारह नंबर पे हम बात कर रहे हैं सर इसके ट्रीटमेंट के बारे में।
इसके ट्रीटमेंट के बारे में, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखो ये आ गया इसका मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट दो भागों में करेंगे अपन, ट्रीटमेंट ऑफ पेशेंट और ट्रीटमेंट ऑफ कैरियर। पेशेंट का और जो वाहक है उन दोनों का क्या करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं। तो ट्रीटमेंट देंगे भाई, डॉक्टर बनेंगे अभी। देखो पेशेंट को तुरंत जो है इंट्रामस्कुलर या इंट्रावेनस ट्रैक्ट के द्वारा क्या दिया जाना चाहिए, डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन दिया जाना। डिप्थीरिया के प्रति जो टॉक्सिन काम करता है, यानी हम एंटीटॉक्सिन की बात करें, वो उसे देना चाहिए इंट्रावेनस या आईवी। उसकी डोज कितनी होनी चाहिए, तो बीस हजार से लेकर के एक लाख आईयू उसकी डोज होनी चाहिए। और ये डोज आफ्टर सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी टेस्ट यानी सिक टेस्ट के बाद इसको देना चाहिए। और रोगी को एक सप्ताह के लिए बेंजिल पेनिसिलिन, बेंजिल पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक देनी चाहिए। याद रख लेना डिप्थीरिया के केस में कौन सी मेडिसिन या एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाता है, कौन सी एंटीबायोटिक्स का यूज किया जाता है, याद रखना बेंजिल पेनिसिलिन नामक जो है एंटीबायोटिक्स देते हैं। और रोगी को अदर कॉम्प्लिकेशन जैसे मायोकार्डिटिस है, नेफ्राइटिस है, तो उसके कंडीशन में क्या करना चाहिए, उसको समय समय पर जो है मॉनिटरिंग करना चाहिए, ठीक है। बोतल देना भागीरथी, पानी पिलाना। <coughs> आगे बात करते हैं, देखो ट्रीटमेंट ऑफ कैरियर्स की बात करते हैं। अब जो कैरियर है उसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं अपन। देखो उसके लिए क्या करेंगे, पेशेंट का ट्रीटमेंट तो हमने बता दिया। कैरियर वे व्यक्ति होते हैं जिनमें रोग के सिम्टम्स क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, सिम्टम्स एब्सेंट होते हैं, परंतु वो काम क्या करते हैं, फैलाने का काम करते हैं, ट्रांसमिटिंग का काम करते हैं। डिप्थीरिया के कैरियर्स या वाहकों को निम्न उपचार देना चाहिए। लगभग सात से दस दिनों तक क्या है, माउथ द्वारा एंटीबायोटिक्स जैसे एरिथ्रोमाइसिन देनी है। क्या देनी है, एरिथ्रोमाइसिन देनी है। दोस्तों देखो पेशेंट के लिए अलग टेबलेट है, एंटी एंटीबायोटिक्स, एंटीटॉक्सिन, ठीक है, और यहाँ पे वाहक यानी कैरियर के लिए अलग है। तो दोनों मेडिसिन याद रखनी है। आपके कुछ कुछ फार्माकोलॉजी का पार्ट है तो ये यहीं से याद हो जाएगा, आपको अलग से पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं होगी, ठीक है। मेजर्स ऑफ कंट्रोल, इसको कंट्रोल करने के क्या क्या पॉइंट्स हैं उसकी अपन बात करते हैं। तो पहले अपन उसमें पॉइंट में लिख लेते हैं भाई, इसके मेजर्स की अपन बात कर रहे हैं। तेरह नंबर पे हम बात कर रहे हैं इसके मेजर्स ऑफ कंट्रोल, कैसे कंट्रोल करेंगे इसको। तो देखो अब अपन कंट्रोल भी करेंगे इसको, अभी हमने ट्रीटमेंट दिया है मरीज को, अब अपन कंट्रोल भी करेंगे यहाँ पे। तो देखो डिप्थीरिया के clinical and non clinical patient का स्टार्टिंग फेज जो है उसी में ही पता लगाकर इन्हें अन्य व्यक्तियों से क्या किया जाना चाहिए, आइसोलेट रखा जाना चाहिए। कोविड में रखते थे ना आइसोलेशन में, वैसे ही डिप्थीरिया के पेशेंट और कैरियर्स का क्या करना चाहिए, ट्रीटमेंट समय पर करना चाहिए दोस्तों। और पेशेंट एंड कैरियर्स के द्वारा उपयोग में लिए जाने वाले बर्तन, कपड़े, खिलौने, आदि को सामान्य व्यक्तियों से क्या करना चाहिए, दूर रखना चाहिए। और पेशेंट के क्लोज कांटेक्ट में रहने वाले सभी लोगों को इरिथ्रोमाइसिन जो एंटीबायोटिक है वो देनी चाहिए और इम्यूनाइजेशन करना चाहिए। क्या करना चाहिए, बार बार उसका इम्यूनाइजेशन यानी उसको उससे रिलेटेड वैक्सीन दे देनी चाहिए ताकि जो है ये प्रॉब्लम ही नहीं आए। <clears throat> आगे अपन बात करते हैं वैक्सीन के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में, प्रिवेंटेशन के अंदर वैक्सीन की बात करेंगे। तो प्रिवेंटेशन के टॉपिक को भी क्या कर लो, ऐड कर लो। प्रिवेंटेशन यानी इसमें हम किसकी बात करेंगे, वैक्सीनेशन की बात करेंगे। तो फोर्थ फोर्टीन पे आ गई आपके वैक्सीनेशन। प्रिवेंटेशन के अंदर वैक्सीन की बात करते हैं तो पेंटावेलेंट वैक्सीन यूज की जाती है दोस्तों। कौन सी वैक्सीन यूज की जाती है? क्वेश्चन आएगा कि डिप्थीरिया के लिए प्रिवेंटेशन के लिए कौन सी वैक्सीन यूज की जाती है, इंपॉर्टेंट लगा लेना, पेंटावेलेंट वैक्सीन यूज की जाती है। कौन सी की जाती है? Pentavalent vaccine. This vaccine provides protection against the following five disease. ये जो वैक्सीन है पांच डिजीज के अगेंस्ट काम करती है, याद रख लेना। डिप्थीरिया के अलावा भी कौन कौन सी डिजीज में ये काम आती है पूछा जा सकता है, जरूर नहीं डिप्थीरिया का ही पूछे, टिटनेस का भी पूछ लिया जा सकता है। तो पांच डिजीज कौन कौन से देखो, डिप्थीरिया एक आ गया, सेकंड आपके पर्ट्यूसिस या वूपिंग कफ जिसको हम कुकर खांसी कहते हैं, टिटनेस के अंदर, हेपेटाइटिस बी के अंदर और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी के अंदर भी हम क्या करते हैं, इसका यूज करते हैं दोस्तों। इसको इंपॉर्टेंट लगा लेना, इसको इंपॉर्टेंट लगा लेना भाई। एक ही चीज जो है सब में काम आ रही है, डिप्थीरिया में काम आ रही है, पर्ट्यूसिस वूपिंग कफ में काम आ रही है, टिटनेस में काम आ रही है, हेपेटाइटिस बी में काम आ रही है दोस्तों, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी के अंदर भी काम आती है। इसका मतलब कितने इंपॉर्टेंट होगी है, तो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए यहां से क्वेश्चन बन सकता आपका, ये याद रख लेना। निम्नलिखित के अंदर, निम्नलिखित डिजीज के अंदर पेंटावेलेंट वैक्सीन यूज की जा सकती है और पांच के पांच डिजीज के नाम आपको दे दिए। अब आता है कि ये वैक्सीन कब यूज की जाती है, तो ये वैक्सीन जो है शिशु को यानी बेबी को चार, दस तथा चौदह सप्ताह की उम्र पर क्या किया जाता है, लगाया जाता है और इसे आईएम यानी इंट्रामस्कुलर वे से लगाया जाता है। हाँ, कहां से लगाया जाता है, इंट्रामस्कुलर वे से इसको लगाया जाता है, ठीक है। ये आगे का करेक्शन है। सेकंड आती है डीपीटी वैक्सीन। क्या आती है दोस्तों, डीपीटी वैक्सीन। डीपीटी के बारे में बात करते हैं। यह वैक्सीन डिप्थीरिया के साथ साथ वूपिंग कफ और टिटनेस जैसी गंभीर बीमारियों की रोकथाम भी करती है और इसकी डोज जो है ये भी कैसे दी जाती है, इंट्रामस्कुलर। तो पेंटावेलेंट और डीपीटी वैक्सीन डिप्थीरिया के लिए यूज की जाती है और उसके साथ ही आपके पांच डिजीज उसमें बता दिए और इसमें भी आपके पर्ट्यूसिस और टिटनेस के अंदर भी यूज किया है। इसके अलावा भी जो सिंगल वैक्सीन है वो कौन कौन सी होती है, तो सिंगल वैक्सीन यूज कर सकते हैं आप। तो उसके अलावा आ जाती है आपके एपीटी। एपीटी को हम कहते हैं एलम प्रिसिपिटेट टॉक्सोइड। एफटी के अंदर आ जाती है फॉर्मल टॉक्सोइड और पीटीई पीटीएएच वैक्सीन यानी purified toxoid aluminium hydroxide vaccine. तो ये तीनों भी आप याद रख सकते हैं, हालांकि इंपॉर्टेंट आपके वो दो ही हैं, पेंटावैलेंट और डीपीटी वैक्सीन, ठीक है ना।
दी जाती है आईएम। तो अगर आप इस प्रकार से सिस्टमेटिकली सिलेबस के अनुसार तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप मेरे इस ऐप को डाउनलोड करें, Sudarshan Paramedical के नाम से दे रखा है, जहां पे आपको क्या विशेष मिलेगा दोस्तों, जो आरआरबी की तैयारी कर रहा है उसके साथ ही मैं बात करूं जो दोस्तों जो आरपीएमसी से डिप्लोमा कर रहा है, यहाँ पे आपको सिस्टमेटिकली सारे के सारे वीडियो लेक्चर मिलेंगे। इसके अलावा आपको ई पीडीएफ नोट्स मिलेगा दोस्तों। इसके अलावा आपको यहाँ पे पीवाईक्यू भी मिलेंगे और यहाँ पे जो आरआरबी की तैयारी कर रहा है उसको 10 मॉड्यूल पेपर फ्री प्रोवाइड होंगे दोस्तों। 10 मॉड्यूल पेपर यहाँ पे उनको फ्री मिलेंगे। और जो आरपीएमसी से तैयारी कर रहा है उनको भी विशेष बता देता हूँ, आपके सारी की सारी, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हैं चाहे आप सेकेंड ईयर में हैं, सारी की सारी चीज़ें सिस्टमेटिकली सब्जेक्ट के अंदर भी टॉपिक वाइज आपको वीडियो, वहाँ पे आपको ई पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा दोस्तों। और यहाँ पे आपके जो 5 इयर्स के प्रीवियस ईयर के पेपर्स है दोस्तों, उनका सॉल्यूशन भी मिलेगा, आपको कोई भी बुक्स लाने की आवश्यकता नहीं है। RRB paramedical की तैयारी करने वाले सभी साथियों को कहना चाहूँगा कि दोस्तों आपको पार्ट ए स्पेशली, इसके साथ ही आपको पार्ट बी भी मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो आपकी जो 70 नंबर का पोर्शन और 30 नंबर का पोर्शन पूरा पूरा कंप्लीट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो बिल्कुल आप इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपका कोई भी डाउट हो बिल्कुल आप कमेंट करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।